नमस्कार दोस्तों सागत है आपका अरब टॉक्स इंस्पारिंग स्टोरी आफ ओकामन मैं के एक फ्रेश अकमल एपिसोड में मैं हूँ आपका होस्ट अनन तो चल ये शो को शुरू करते हैं ये शो एक बेसिकली पॉड़कास्ट है जिसमें हम हमारे शहर या कहीं भी आसपास के क्रियेटर्स आर्टिस्ट एक्सेक्टरा को हमारे शो पर लाएंगे और उनकी बारे में जानेंगे उनकी इंस्पिरेशनल स्टोरी को आपके साथ शेयर करेंगे सो आज जो हमारे साथ जुड़े हैं और जो आज के हमारे गेस्ट हैं वो बहुत ही बढ़िया और कमाल के वीडियोस बनाते हैं और करेंट सिट्वेशन आफ दा सॉसाइटी को बताते हैं तो आईए आज उनका वेलकम करते हैं और उनसे इस बारे में और डिटेल में जानते है तो चलिए वेलकम करते हैं मिस्टर रिशी नहार एंड मिस्टर रिदम पोरवाल जी का बहुत स्वागत है आपका हमारे अरप टॉक्स में फॉस्ट आफ मैं चाहूंगा कि आप आप लोग अपने बारे में थोड़ा हमारी ओडियंस को बता है ताकि वो आपको और डीटेल में जान सके तो मैं यह जो सोशल वर्क है लाइक फोर टाइम से कर रहा हूं मैं मेरा यही एम होता है कि लोग जो है ना किसी को देखे तो उनकी हेल्प करें लाइक जो दो चीज होत इसलिए करता हूं कि मैं को अंदर से खुशी मिलती है एक जब तक आपको अंदर से खुशी नहीं मिलेगी ना तब करी नहीं पाओगे और लोग क्या है अब जैसे कर भी देते हैं बड दिल से जो क्या हो है ना वो जो खुशी मिलेगी ना वो कहीं नहीं मिलेगी मलोग जो जो अपनी जीवन में जो एपनी जीवन जो है अगर आप उस चीज को शेयर लगते हो तो वह मैं सारे फीड़ेज में रहता हुआ तो आपको क्या मोटिवेशन रह आपका इसका, क्या ब्रेक्थू था आपने किसको देख के यह आइडिया आपको देखो बात यह है कि किसी को लोग करते है कोई नहीं देख करते है मेरा यह था कि मेरा जब पैदा हुआ था उसके बाद लाइक 10, 12, 11, जब मेरा हो गया पूरा लाइक मेरा इन्सपिरेशन मेरी लुड़ी से आया है तब से मैं यह काम कर रहा हूं मेरा यह अंदर से कि बस करना है लाइफ में इसी को आगे करना है लाइक बढ़ाना है जैसे ही अपन जाफ कोई रच फामिली में आते हैं उनके लाइफ में सबसे जादा लक्शरी होती है तो मेरा वे बल्कुल इस चीज को डूसरों के साथ भीच बिल्कुल यह मैंने सबसे बड़ा मोटिवेशन हैं जी जी तो जैसा कि आपने बताया कि आपको मोटिवेशन मिला फ्रॉम रिच और उनको देखके हम अकसर यह बात देखते हैं कि जब भी कोई आप नया इनिशेटिव लेते हैं या नया काम करते हैं तो आपके साथ भी ऐसा कुछ हुआ होगा हमार साथ शेयर करें बात यह है लोग बोलने वाले बहुत बोलते हैं बात वह यह जब आप अच्छे काम कर रहे हो ना तो लोगों की जिंगी में अभी सुनो इमान तो यह इमानना है में साथ भी life में भोग भार हुआ था like जब में था तो लोकुछ लोग ऐसे भी बौलते थे बही डालता है show of कड़़ चरिटी हम भी करते हैं में साथ भी हुआ है charity करते हैं तो photo डालता है YouTube Instagram पर अभी भी भी साथ बोलते हैं से कोई बात दि बैकब करते हैं तो जैसा कि आपने बताया कि आपकी आराउंड 14 रही थी जब आपने फर्स्ट इसके बारे में सोचा था इसके बारे में सोचा था और उस टाइम आप लगबग 8th या 9th में रहे होंगे तो उसमें आपने दोनों चीज़ों को स्टुड्य की साथ कैसे मेंज किया यह सब करना प्लता या आप देख लो कि आप मैसिमम मैं ने में घान चाह से जाधा हुआ करता है यह जानते होगे कि जब social work कि है कि में इनके लोग के time ठीक से नहीं निकाल पाते हैं उसके अंदर में इनके होता है time होता बली आप पांच मिन के लिए जाओ बट जो perfectly आप time दोगे ना तो वही सबसे best रहेगा इसके अंदर मेरे case में ऐसा है कि I thank my parents हमारे family में स्टार्टिंग से ऐसा था कि कुछ time हम ऐसे चिल्रेंट के साथ निकालते थे ऐसे orphanages के साथ हमारा टाइम सब्सक्राइब करते हैं कि हम से अगर भी कुछ बेनिफिट हो सकता है तो फर्स प्रिफरिंस भी था तो आप ने जब इस सोचल सर्विस के बारे में फर्स अपने पेरेंट्स को बताया तो उनका क्या रियक्शन था उन्हों ने आपको कैसे सपोर्ट किया इस चीज में और नो डाउट पैरेंट्स हमेंसा सपोर्ट करते हैं अगर आप अच्छा काम करोगे ना पैरेंट्स आपको कभी मना ही नहीं करेंगे लाइफ के अंदर ठीक है बट क्या आज की सिट्वेशन जो थोड़ी है ना जो जनरेशन अगर मैं टीनेजर की बात करता हूं तो आज कल क्या थोड़े करते हैं अग्या काम करते हैं जैसा मैं आपको पहले बता है काम प्याप को फामिली तच रहे हैं जी उनका पूरा सपोर्टर रहे भावेशा सटाओं क्यालिव अच्छिल एवग मेंन्साद तो आप किसी community से जुड़ेवे हैं या आप अपना अलग करते हैं जैसे community जैसे आरे चेह रॉबनुड आर्मी है पैटा है जो animals का करता है तो आप भी वैसे कुछ जुड़ेवे हैं या अपना इंडिविज्वल करते हैं मैं इसके लिए आपका सिभ चार मिलूगा मैं पूरा बताओंगा मेरी कि मैंने कैसे स्टार्डिया लाइक मैं जब था पहले तो मेरा पहले खुड़ के ग्रूप ता सोचल स्कॉर्ड के नाम से वो इंसाग्राम पर अभी भी है तो उसमें मैंने काम किया था तीन से चार साह ल जो भी वह वह सब कर रहें तो मैं उसके तुर जूर गिया उससे पहले में खुद के अंदर करता था लाइक कुछ का गुड़ करता था और अब भी मैं इसके जो क्या है कि इन सब गुरुप के नदर जूडने साब को आगे लाइफ में बहुत बेनेफिट मिलता है तो सीखन होगा कि इसब जोड़ा हुआ है कि करते हैं को चाब गजया है भी काफी अच्छा है तो अक्सर ये चीजे देखते हैं और मैसूस करते हैं बट इंट आपिक्स पर कोई बात नहीं करता और अब इननी टॉपिक्स को लेके बहुत कमाल के वीडियो बनाते हैं तो अक्सर लोग ऐसा कहते हैं कि तुम्हारे एक करने से क्या होगा सबको एक्वली कॉंट्रिबूशन देना पड़ेगा इस चीज में आपकी क्या राय है लोग कहते हैं वह भी ठीक कहते हैं उनके अगर उनके पॉंट आप देखो काम को परेगा सब्सक्राइब करने तो बात यह कि लोग अपनी जगे सही बोलते बड़ यह कि जब दूसरे लोग भी अगर सीके फिल करें लोगों को भी तो क्या वह जो पॉसिबल होगी लोगों के मांड से वह चेंज होती रही और एक्ट्स में किया जो पुराने टाइम क इस जो उनके जो बच्चों को नहोंने जो नोलेश जी आए वननों जो सिख्शाद दी थी ना उन्होंने यह दिया था कि कभी भी भी राइक किसी का हो है कर नीचे में वीडियो के एंड में जब इससे बात होने के बाद आपको बाता हूंगा तो यही बात इसके बार अब अब आई कुछ मेरे ग्रेस में मैं तो यह मानता हूंगे टॉल स्टार्ट्स वित यू अगर आप खुद पहले स्टार्ट करेंगे तभी आप जाकर आके दस को मोटिवेट बिल्कुल ऐसे ही एक चेन बनती जाहिए अगर वन से ही चालू होता है मेर से एक बंदा और सी काड़ी से जोट सी मुझे बहुत मज़ा है आप लोगों के साथ इस अरब टॉक्स के सेशन में आप लोगों को कैसा लगा है हमको भी बहुत अच्छा लगा आप से बात करके और आपने हमें बुला है उसके लिए दिल से हम दन्याबाद देना चाहेंगे आपके लिए थैंक्यू कि आपकी में को भी ता पता नहीं था बड मैंने यूटूब पे सर्च किया था जैसे बहुत सार भगवत पुरान होती है भगवत गीता होते है गरूर पुरान होता है तो मैं गरूर पुरान का एक वीडियो देख रहा था लाइक रिसेंटली आया था में पास जी तो यूटूब के मनुश्या जब माम के पेट आन वहत घौन के अंधर होता है तो उसको पिछले जनम का पूरा याद रहता है कि वह क्या था उसने क्या गंडे काम करें कि घुक करो उस चीज उसको करम थे ना जो जो मिरे जो बड़े उसको कं कर तो जिसने में को मौक्स- laten मिल जाए ठीक है तो बट होता है कि जैसे ही वह जैसे महा की पेट से बाहर निकलता है ना तो लोग क्या वो चीज भूल जाते हैं जी बच्छे अब इसली बात है कि सब लोग मिलते हैं पैरेंट्स आते हैं कुशी हो दोती है बट क्या लाइफ में क्या आपको नहीं भूलना बट मुश्किल से मिलता है बात तू भी जैन समाज के अंडर भी बहुत अरकी कितने सारे जानुरों के बाद आपको मुईता है तो बहुता है तो बहुता है कि जो आपकी जो करम है ना वह आप सभी कर पाऊ और क्या लोग आके ना इसमें और बटने लग जाते हैं जी तो क्या उनका जो यह जो लेवन है यह नहीं यहां का यहां चरता रहता है और फिर बापस उनको वह प्रॉब्लम आनी पड़ती है तो मेरा यह है जो भी लोग वीडियो देंगा मैं का कि आप हो सके जित्ता हो सके आप सोशल सर्विस करो या जित्ता भी हो सके आप से दो करें कि जैसे पैसा आप दो वहां पर बिस्कित दे दो कॉफी पिला दो या कोई भी अपका फूड बचा हुआ या उसको शेयर करने पैसा मत दो क्योंकि पैसा ऐसी चीज है वह भगवाने पैसा मनाया नहीं पैसा आपन ने बनाया जी बगवाने से प्रेम से एक साथ रहो यही बात करना चाहूंगा अग्जामबल सपोस्ट चलते चलते आपको देखता है कि उस बंदे को मेरी मदद की जरूरत है मेरे को काम है सब के जीवन में काम होते हैं बट अपना काम चोड़ करके अगर आप किसी के एलुप कर सकता है तो वही सबसे बड़ा होता है आपको हमारे अरब टॉक्स की तरफ से बहुत बहुत शुब कामना है कि आप ऐसे ही इस टाइप के वीडियो लाते रहें और सौसाइटी को जागरुक करते रहें तो चलिए दोस्तों आप लोगों से विदा लेते हैं और अरब टॉक्स ऐसे ही आपके लिए लेकर आएंगे और भी कमाल के एपिसोड तब तक के लिए जय हैं गुडबाई टेक केर